कितनी लापरवाही लापरवाही वाली और कितनी खत्मराग बात है तीस हजार स्क्वेर मिल से बड़े छेत्र को एक कोल्ड स्टोरेज में बंद करके कि उसे हर तरह के विकास से बंचित कर दिया गया है यह लोहिया जिने नहरु पर अरोप लगाया था कि नौर्दिश के लिए तुम्हारा रवय्या क्या यह कहा था नौर्दिश के लोगों के रुदय को अपने कभी समझने की कोशिश नहीं कि कि मेरे मंत्री परिशत के चार सो मंत्री रात्री निवास करके और अखेले स्ट्रेट हेड़कॉर्टर पर नहीं है डिस्ट्रिक के हेड़कॉर्टर अब मैं स्वाइं 50 बार गया यह आकड़ा नहीं है सिर्प कि यह साधना है कि यह नार्दिस जप्रती समर्पन है अधनी और कॉंग्रेस का हर कामकाश राजनीती और चुनाव और सरकार के आसपासी गुंता रहता है जाजा सीटे मिलती हो ज़लाजनीती के अपनी मजबुरन स्थ हई कुछ कर लिते हैं लेकिन नौरहीषट में लेकिन नोर्थ इस्पारें आसे लेकिन नौर्थीस डेभए शुर्याहर सग्राइन रहा है नौर्थ इसमें नौर्थ इसमें उनकी कोसित रही कि जहां पर एकका दुक्ता सीटे होती थी वो इलाके उनके लिए स्विकार्य नहीं थे वो इलाके उनको मंजूर नहीं थे उनकी तरफ उनका ध्यान नहीं था उनको देश के नागरी के रिते उनकी कोई संवेजरा रही थी आजएंडिया देट जी और इसलिए जहां एकका दुक्ता सीटे हुआ करती थी उसके पती सोतेला ब्यहवार यह कॉंग्रेस के डीने में र देख लीजी है कि नॉर्टिस में उनका यह रवया था लेकिन अद्धिक जी मैं पिछले नौ साल के मेरे प्रयासों से कहता हूं कि हमारे लिए नॉर्टिस हमारे जीगर का टुकड़ा आज मनिपूर के समयस्याओं को ऐसे प्रसूत किये जा रहा है जैसे बीते कुछ समय में ही वहाँ यह परिस्तिती पैदा खुए तक अमीद भेह ने भी स्टार से बताया है समयस्या क्या है कैसे हुआ है लेकिन मैं आज बड़ी गंबीरता से कहरा चाहता हूं कि नौर्थ इसकी इन समस्याओं की कोई जननी है तो जननी एक मात्र कॉंग्रेस नौर्थ इसके लोग इसके लिए जिम्मेवार नहीं है इनकी यह राधनीती जिम्मेवार कि आधनिय ब्यक्जी भार्तिय समस्कार्णाव से ओत प्रोत मनिपूर भाव भक्ति की सम्रुद्ध विरासत वाला मनिपूर स्वतंत्रता संग्राम और आजाधिन फोच अंगिलत बलिदान देने वाला मनिपूर कॉंग्रेस के शाषन में ऐसा महान हमारा बुबाग अलगाव की आग में बली चड़ गया था आखिक क्यों अदेनियर देख जी आप सब को मैं याद दिनाना चाहता हूं साथ यहां मेरे जो नौर्दीस के भाई हैं को हर चीचता पता है जब मनिपूर में वो एक समय था हर ग्रवस्ता उग्रवादी संगधनों की मर्जी से चलती वो कहे वो होता था और उस समय सरकार किस थी मनिपूर में किसकी सरकार थी जब सरकारी दप्रों में मात्मा गांदी की फोटू नहीं लगाने दी जाती थी तब सरकार किसकी थी जब मुईरांग में आजाध हिंद भोज के संग्रालाय पर नेता जी सुवार्च अंद्र बोज की प्रतिमा पर बंप्यका गया तम मनिपूर में सरकार किसकी थी अधर जी जब मनिपूर में स्कूलों में राष्ट्र गान नहीं होने देंगे ये निर्णे किये जाते थे तम मनिपूर में सरकार किसकी थी जब अभिमान एक अभियान चला था अभियान चला करके लाइब्रेरी में रखी गई किताबों को जलाने का ये देश का अमुल्य ज्यान की विरासत को जलाते समझ सरकार किसकी थी जब बढ़िपूर में मंदिर की घंटी शाम को चार में बंद हो जाती थी ताले लग जाते थे पूजार चन करना बड़ा मुश्किल हो जाता था सेना का पहरा लगाना पड़ता था तम मनिपूर में सरकार किसकी थी जब अपसर हाल देखिए अगर वहां पर काम करना है तो उनके तंखा का एक हिस्सा उनको इन उग्रवादी लोगों को देना पड़ता था तब जाकर कर वो रह पाते थे तब सरकार किसकी थी अधिन्यति जी इनकी पीड़ा सिलेक्टिव है इनकी संबेदना है सिलेक्टिव है है इनका सब पाती राजनिती से शुरू होती है और राजनिती से आगे बढ़ती है वह राजनिती के दाईरे से भारत है न मानवता के लिए सोच सकते हैं न देश के लिए सोच सकते हैं नहीं देश की इन कठिनाईयों के लिए सोच सकते हैं उनको सिर्फ राजनीती के सिवा कुछ सुच्ता नहीं है है अधिनेगे जी मनिपूर में जो सरकार पिछले से साल इन समस्याओं का समधान दूनने के लिए लगातार कोशिश सबर्पित बावं से कोशिश करें बंद और ब्लॉकेड का जमाना को भूल नहीं सकता है मनिपूर में आए दिन बंद और ब्लॉकेड होता था वाच बीते द आपना के लिए हर एक को साथ लेकर चलने के लिए एक विश्वात जगाने का प्रयास दिरंतर हो रहा है आगे भी होगा और जितना ज्यादा हम राजलीती को दूर रखेंगे उतनी शांती निकट आएगी कि मैं देश वाच्चों को विश्वात दिलाने चाहता हूं हादर देख्ची कि हमारे लिए आगे नौट इस आज भलेह दूर लगता हूं लेकिन जिस प्रकार से 37 देश्या का विकास हो रहा है जिस प्रकार से आश्याम देश्वों में कम अधु बढ़ रहा है वह दीन दूर नहीं होगा हमारे इसट की प्रकतिके शाथ नौट इस वैस्व और इसलिए मैं पूरी ताकत से हाद 39 की प्रगति की ले रहा हूं वोड के लिए नहीं कर रहा हूं जी मुझे मानू